Hello guys, welcome back to YouTube channel Bestan guide. दोस्तों, अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा की कस्टमर हैं, BOB में आपका अकाउंट है और आप अपना mobile banking स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप BOB world application किस प्रकार से स्टार्ट कर सकते हैं, वो भी बिना एटीएम कार्ड के। अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो बिना एटीएम कार्ड के आप BOB world application कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, BOB world application में कैसे अपना अकाउंट बना के अपना mobile banking स्टार्ट कर सकते हैं और बैंक ऑफ बड़ौदा की आप mobile banking को कैसे इवन यूज कर सकते हैं, कैसे अपना यूपीआई registration कर सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैंने आपको लाइव करके बताया है। और यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा की registration कैसे की जाती है बिना एटीएम कार्ड की, वो मैं इस वीडियो में आपको आज लाइव करके दिखाने वाला हूँ। तो अगर आप भी बैंक ऑफ बड़ौदा के कस्टमर हैं तो बिल्कुल तैयार हो जाइए। इस वीडियो में हम आपको complete information bank of Baroda के mobile banking के बारे में देने वाले हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमें पहली बार देख रहे हैं, पहली बार सुन रहे हैं दोस्तों, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारे फैमिली के साथ ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा की mobile banking स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर से BOB world application download करना है। BOB world application का जो लिंक है मैं आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप लिंक पे क्लिक करके डायरेक्टली इस ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद जस्ट आप इसे यहाँ से ओपन करेंगे। ओपन करेंगे तो आपसे कुछ ऐसे परमिशंस मांगे जाएंगे जिसको यहाँ पे आपको अलाउ करने हैं। और सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको लैंग्वेज सिलेक्शन का ऑप्शन आएगा। आप किस भाषा में अपना mobile banking स्टार्ट करना चाहते हैं, आप यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद आप प्रोसीड करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आप इसको यहाँ से स्क्रॉल करेंगे और गेट स्टार्टेड वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों आपके सामने तीन ऐसे ऑप्शंस दिखाई देते हैं। पहला है ओपन डिजिटल अकाउंट, दूसरा है अप्लाई फॉर अ लोन और तीसरा है लॉगिन। यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। आप जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे आपको दोबारा से यहाँ से ओके करना है। आपके बैंक अकाउंट से जो भी आपका सिम वेरीफाई है उस सिम को अपने फ़ोन के अंदर आपको लगा के रखना है। सिम से आपके बैंक अकाउंट लिंक है तो यहाँ पे आप सिम सेलेक्ट करेंगे और अगेन आप कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अब आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, आप इसे यहाँ से ओके करेंगे। आपको एक मैसेज अपनी रजिस्टर्ड सिम कार्ड से भेजना है ताकि आपका जो सिम है वो यहाँ से वेरीफाई किया जा सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने वेरीफाई पे क्लिक किया है। आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आपके सामने शो होगा। आपको यहाँ से इसे कंफर्म करने हैं। आपके मोबाइल नंबर पे एक OTP bank of Baroda send करती है। इस ओटीपी को आपको यहाँ पे फिल करना है और उसके बाद आप वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। आप जैसे ही वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करते हैं दोस्तों, अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जहां पे आपको इंटर एक्टिवेशन की का ऑप्शन आ रहा है। बेसिकली यहाँ पे आपको एक्टिवेशन की चार अंक के आपके मोबाइल और आपके ईमेल पे मैसेज के द्वारा मिला होगा।
उस एक्टिवेशन की को यहाँ पे आपको फिल करना है। इसमें दोस्तों आपको कोई भी एटीएम कार्ड की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको एक फोर डिजिट का एक्टिवेशन की मिला होगा, मैं एक्टिवेशन की आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक वन टाइम एक्टिवेशन की हमारे फ़ोन पे बैंक ऑफ बड़ौदा ने यहाँ पे सेंड किया है। ऊपर आपको बैंक ऑफ बड़ौदा शो हो रहा होगा और यहाँ पे चार अंक का एक एक्टिवेशन की हमें बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से मिला है। इसी एक्टिवेशन की को आपको यहाँ पे फिल करना है। आप जैसे ही अपना अकाउंट ओपन करवाते हैं आपको इंस्टेंट आपके मोबाइल नंबर पे एक्टिवेशन की भेजा जाता है। तो यहाँ पे आप अपना एक्टिवेशन की फिल करेंगे, टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ से आप एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आपको नीचे प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करना है। आप जैसे ही प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करते हैं, अब यहाँ पे आपको चार डिजिट का ट्रांजैक्शन पिन बनाना है। इसी ट्रांजैक्शन पिन के माध्यम से आप कोई भी ट्रांजैक्शन बैंक ऑफ बड़ौदा के मोबाइल बैंकिंग में परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप चार अंक का एक पिन बनाएंगे और उसके बाद आप यहाँ से सबमिट कर लेंगे। सबमिट करने के बाद अब आपको यहाँ पे लॉगिन पिन बनाना होगा, जिस पिन के माध्यम से आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर पाएंगे। तो चार अंक का पिन यहाँ पे आपको बना लेना है। आप अपने हिसाब से कोई भी यहाँ पे पिन सेट कर सकते हैं। दोबारा आपको वही पिन यहाँ पे इंटर करना है और उसके बाद दोस्तों आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कंग्रेचुलेसन का मैसेज आ चुका है और यहाँ पे हमारा जो भी बैंक ऑफ बड़ौदा की मोबाइल बैंकिंग है वो सक्सेसफुली यहाँ पे एक्टिवेटेड हो चुकी है। अब हम यहाँ से प्रोसीड टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने BOB वर्ल्ड कुछ ऐसा ऑप्शंस आएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा BOB वर्ल्ड में कंप्लीट हमारा जो अकाउंट है दोस्तों वो बन चुका है। तो यहाँ पे आप अपना फोर डिजिट का पिन डालेंगे, जो भी पिन अभी आपने बनाया था अपना लॉगिन पिन, तो यहाँ पे हमने इंटर कर दिया है। जैसे ही आप इंटर करते हैं यहाँ पे आपका BOB world application आपके सामने खुल जाता है, जिसमें आपको बहुत तरीके के ऑप्शंस दिखाई देते हैं। सबसे ऊपर यहाँ पे आपके अकाउंट नंबर आपको देखने को मिलता है, नीचे आपको अवेलेबल बैलेंस मिलता है। आप इस पे बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके बैंक अकाउंट में जितने सारे बैलेंसेज होंगे वो आपको यहाँ पे दिखाए जाएंगे। इसमें आपको बहुत सारी फैसिलिटीज मिलती है, जैसे कि आप पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पासबुक का ऑप्शन मिलता है, आप अपना पासबुक भी देख सकते हैं। इवन आप अपना क्रेडिट स्कोर भी चेक कर सकते हैं, जो कि बैंक ऑफ बड़ौदा में बिल्कुल आप फ्री में क्रेडिट स्कोर चेक कर सकते हैं। नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको रिचार्ज एंड बिल पे का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे आप मोबाइल रिचार्ज, डीटीएच रिचार्ज और ये बहुत सारे जो बिल पेमेंट है यहाँ पे आप बहुत ही आसानी से बैंक ऑफ बड़ौदा की इस मोबाइल बैंकिंग से कर सकते हैं। यहाँ पे आपको यूपीआई का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप अलाउ वंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप अपना यूपीआई रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं, जिसके लिए आपका नंबर दिखाया जाएगा। आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे, एक एसएमएस आपके मोबाइल नंबर से भेजा जाएगा, जिसे यहाँ पे आपको भेज देना है और उसके बाद यहाँ पे आपका यूपीआई क्रिएशन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वेरीफाइंग मोबाइल नंबर और यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना कंप्लीट नेम फिल करना है। कंप्लीट नेम फिल करने के बाद यहाँ पे आपको एक नेक्स्ट का बटन दिखाई देगा, आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पे आपको बैंक नेम ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे आप बैंक सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे सबसे ऊपर ही आपको बैंक ऑफ बड़ौदा दिखाई दे रहा है, आप इसको टिक करेंगे। टिक करने के बाद यहाँ पे आपका बैंक ऑफ बड़ौदा का अकाउंट नंबर आ जाएगा, आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे आपको अपना यूपीआई आईडी बना लेना है बैंक ऑफ बड़ौदा के लिए। तो जो भी यूपीआई आईडी आप बनाना चाहते हैं यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप इसे नेक्स्ट करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट करते हैं कुछ और भी ऑप्शंस आपसे पूछे जाते हैं, जैसे कि आपका ईमेल आईडी और यहाँ पे आपका सिक्योरिटी क्वेश्चन, जो भी आप एक सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ पे सेट कर सकते हो उसका आंसर देके आप जैसे ही टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करते हो और सबमिट पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपका यूपीआई की registration भी हो सकती है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको यूपीआई कैसे बनाना है, BOB world में अकाउंट कैसे बनाना है, कंप्लीट जो इन्फॉर्मेशन है वो हमने आपको बता दिया है। अब यहाँ पे दोस्तों आप अपने कार्ड्स को भी मैनेज कर सकते हैं। मैनेज Debit Card में आप अपने कार्ड को यहाँ पे मैनेज कर सकते हो। अगर आपके पास Debit Card नहीं है तो आप Debit Card रिक्वेस्ट पे आप क्लिक करके एक नया Debit Card भी ऑर्डर कर सकते हो। अगर आपका कोई वर्चुअल Debit Card रहता है वो भी आप यहाँ से देख सकते हो। मोर वाले ऑप्शंस में आप आते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत कुछ ऑप्शंस दिखते हैं, जैसे कि अगर आपको चेक स्टॉप करना है वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आपको चेकबुक अप्लाई करना है, एफडी करना है, इन्वेस्टमेंट करना है, डिजिटल लोन, बहुत सारे दोस्तों आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिलते हैं। और आप बैंक ऑफ बड़ौदा के mobile banking से ये जो भी सारे प्रोसेस है वो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। अगर आपको कोई क्यूआर कोड स्कैन करना होता है आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप कोई भी क्यूआर कोड स्कैन कर सकते हो। दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप बैंक ऑफ बड़ौदा की mobile banking को स्टार्ट कर सकते हो, जो कि बिना एटीएम कार्ड के मैंने आपको करके दिखाया है। हमें उम्मीद है दोस्तों आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिल पाया होगा। अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमें बेझिझक कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को दोस्तों हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं अगले किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, have a good day.